हेलो एवरीवन, मेरा नाम पूजा मालवीय है और मैं आपका स्वागत Online Padhai पर करती हूँ। आज का ये वीडियो हमारा प्रीवियस ईयर सेट को लेकर है और ये प्रीवियस ईयर सेट आपका सीटेट का है और ये सीटेट में आज हम सॉल्व करने वाले हैं अपना थर्ड फरवरी को जो पेपर हुआ था। तो ये थर्ड फरवरी का पेपर है, 2023 की मैं बात कर रही हूँ, अगर ईयर की बात करा जाए तो। तो 3 फरवरी 2023, 2023 का ये पेपर है जो आपका ऑनलाइन शिफ्ट में हुआ था, मतलब सीबीटी मोड में जो पेपर्स हुए थे। तो आज हम ये पेपर सॉल्व करेंगे। यहाँ science के 20 क्वेश्चंस मैं आपको सॉल्व करवाने वाली हूँ। इससे पहले मैंने एक पेपर आपको सॉल्व करवाया है जो कि आपका सेट नंबर 1 है, जिसमें हमने 29 दिसंबर 2022 का पेपर सॉल्व किया है। बहुत अच्छी तरीके से सॉल्व किया है। अगर नहीं देखा है तो स्क्रीन पे आपको फ्लैश दिख रहा होगा, साथ ही साथ आप जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको 29 दिसंबर का प्रॉपर सॉल्यूशन के साथ पेपर मिल जाएगा, तो जाकर ज़रूर चेक कर लीजिए। और, अ, आप अगर थ्योरी तैयार कर रहे हैं तो थ्योरी के साथ साथ आपकी P Y, PYQs भी बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाते हैं। तो ये, अ, पेपर्स जो हैं हम इस तरीके से सॉल्व करते हैं कि चीज़ें साथ में रिलेटेड जो भी हैं वो सब पढ़ते चलें। तो इन सेशन से ज़रूर जुड़िएगा। प्लस यहाँ पर ctet July 2024 इसके नाम से एक प्लेलिस्ट है, इसको जाकर ज़रूर स्क्रॉल करिएगा। और साथ ही साथ एक और प्लेलिस्ट है आपकी NCERT science one shot, तो ये दो प्लेलिस्ट हैं, इनको स्क्रॉल करिए, इसमें आपके मतलब के वीडियोस मिल जाएंगे। NCERT science one shot में आपको पूरी पूरी मैराथन्स मिल जाएंगी, पूरी पूरी मैराथन्स हैं जिसमें कि जिससे कि आप अपनी science की प्रिपरेशन कर सकते हैं, एक बार थ्योरी को रिकॉल कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर मैं वीडियो की बात करूं तो एक वीडियो है आपका जिसमें क्लास 6 से लेके क्लास 6 टू क्लास 10th, flash आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा वापस से, तो इसका एक वीडियो है 4.5 घंटे का, इसको जाकर एक बार जरूर देख लीजिए टू एक्स पर लगाकर, जिससे कि आपका science का एक बार सारा कंप्लीट रिवीजन हो जाएगा। उसके बाद आप इस सब सेशंस को देखेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। प्लस साथ ही साथ मैंने क्लास 10th की पूरी पूरी समरी कंप्लीट कर दी है, क्लास 10th physics chemistry bio की, तो आप जाकर जरूर देखिए। क्लास 9th की भी काफ़ी हद तक चीज़ें कंप्लीट हो गई हैं। सिक्स स्टैंडर्ड की मैंने वापस से व्हाइट बोर्ड पर पढ़ाकर अच्छे से आपको सिक्स एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक पूरी कंप्लीट कर दी है समरी के फॉर्म में। इसी तरह से सेवेंथ और एट्थ भी हम करने वाले हैं, तो इन सब सेशन से ज़रूर जुड़िए, यहाँ पर बहुत हेल्प मिलेगी। अगर आप नए हैं इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। चलिए तो आज के सेशन को स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? Read the statement below and choose the correct option. All combustion reactions are exothermic reaction. Oxygen is added and heat is released in all these reaction. ठीक है, क्या लिखा है हिंदी में? दहन की सभी अभिक्रियाएं ऊष्माक्षेपी होती अभिक्रियाएं होती हैं। इन सभी अभिक्रियाओं में ऑक्सीजन का संयोजन होता है और ऊष्मा उत्सर्जित होती है।
तो जैसे कि सारी कंबशन रिएक्शन एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, तो सही बात है, क्या होती है, मतलब हर एक कंबशन रिएक्शन, कोई भी चीज़ अगर जल रही है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, अगर मान लो मेरे पास क्या है ये, जस्ट अ सेकेंड, ये पेपर है और पेपर को क्या किया मैंने, इसको जला दिया, ठीक है। अब जलाएँगे तो किसकी प्रेजेंस में जलाएँगे, ऑक्सीजन। अगर ऑक्सीजन नहीं होगी तो ये पेपर नहीं जलेगा। तो ये पेपर जैसे ही जलेगा ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तो क्या होगा, एक हीट जनरेट होगी। तो इसी को बोल रहे हैं क्या है ये, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ऊष्माक्षेपी रिएक्शन है, ठीक है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। तो यही यहाँ पर समझना है, पेपर है या कैंडल है, कोई भी चीज़ अगर ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जल रही है, और जलेगी कब, जब कि ऑक्सीजन प्रेजेंट होगा। अगर कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होगा तो क्या है, वो चीज़ नहीं जलेगी। इसीलिए देखिए देखा जाता है कि जहाँ पर आग लगती है वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड के सिलेंडर्स होते हैं, या, या जैसे कि उसमें कार्बन ऑक्सीजन की सप्लाई को बंद कर दिया जाए तो क्या है, ब्लैंकेट को डाल दिया, तो ये सब क्या है, वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प से वो उस आग को बुझाया जाता है। तो इसका मतलब कि वहां पर जो ऑक्सीजन की सप्लाई हो रही है उसको बंद कर दिया जाता है। तो ये चीज यहाँ पर आपको समझनी है कि कोई भी चीज अगर जल रही है तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जल रही है तो वो एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। तो ये स्टेटमेंट तो ठीक है। फिर oxygen is added and heat is released in all this reaction, मतलब कोई भी रिएक्शन में अगर ऑक्सीजन ऐड हो रही है, ठीक है, और उसे हीट रिलीज हो रही है इन सारी रिएक्शंस में, तो ये भी बात क्या है, एस टू भी ठीक है। तो इसका मतलब हमारा इसमें दोनों स्टेटमेंट तो ठीक है यहाँ पर। तो ये ऑप्शन नंबर जो हमारा थ्री है वो गलत हो जाएगा कि S one is true and S two is false, दोनों स्टेटमेंट ठीक है। एस वन इज फॉल्स ये भी गलत हो जाएगा। फिर both S one and S two are true and S two is not the correct explanation, नहीं ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, तो उसके हिसाब से आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है, कि एस वन, एस वन सत्य है और एस टू दोनों, एस टू दोनों सत्य, एस टू दोनों सत्य है और एस वन के लिए एस टू सही व्याख्या है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट रिएक्शन है आपकी, ये देखो ये जो रिएक्शन है ना, barium chloride reaction with sodium sulphate, ये रिएक्शन आपकी ना क्लास टेंथ एनसीईआरटी की है, क्लास टेंथ एनसीईआरटी science का, ठीक है। चैप्टर है ये आपका फर्स्ट या सेकंड में से चैप्टर है, इसमें से इसके ये फर्स्ट चैप्टर ही है, हाँ फर्स्ट चैप्टर है, और फोर्थ वाला है ये जिसमें डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की, ये आपका है double displacement reaction, double displacement reaction, इसका ये यहाँ पर रिएक्शन दी हुई है। तो इसका मतलब अगर कोई, कोई भी अगर आपसे बोल रहा है कि क्लास एट तक आपको पढ़ना है science, तो वो गलत है। क्लास टेंथ तक आपको science पूरी कंप्लीट एनसीईआरटी की पढ़नी होती है, इसीलिए क्लास टेंथ एनसीईआरटी की आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों का अपलोड किया है, समरी जाकर जरूर देख लेना, ठीक है। प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लेलिस्ट को एनसीईआरटी science वन शॉट है, उसको देख लेना, वहां पर कंप्लीट करिए। और ये जो आपका ये वाला क्वेश्चन है ना, all combustion reactions are exothermic reactions, तो ये आपका क्लास एट का है क्वेश्चन, ठीक है। तो हर क्लास को इन्होंने टच किया है, ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ एक ही क्लास को या एक दो क्लास को ही करके अपना काम चला सकते हैं। चलो देख लेते हैं, barium chloride reacts with sodium sulphate.
और दूसरी रिएक्शन क्या है, magnesium oxide reacts with carbon dioxide, ठीक है। अब ये, ये बोल रहा है कि कौन सी रिएक्शन, आर वन क्या है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है कि डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है कि डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, और आर टू क्या है, कौन सी रिएक्शन है। मतलब आपको ये बताना है कि जो ऊपर दो रिएक्शंस दी गई हैं ये संयोजित रिएक्शन है कि आपकी द्विविस्थापन है कि विस्थापन है कि संयोजन है, कौन सी रिएक्शन है, इसको आपको यहाँ पर इसका चयन करना है। चलो देख लेते हैं। तो बेरियम क्लोराइड की रिएक्शन हो जाएगी, तो क्या हो गया आपका, देखो यहाँ पर रिएक्शन मैं लिख देती हूँ। रिएक्शन लिखने से क्या रहेगा, आपके पास ये चीजें नोट रहेंगी अगर इसकी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करती हूँ तो, ठीक है। B A C L two barium chloride, और रिएक्शन किसके साथ हुई, N A two S O four के साथ रिएक्शन हुई। क्या ये क्या बना यहाँ पर, बेरियम सल्फेट बना, B A S O four बना और प्लस क्या बन गया, एन ए सी एल। अब देखिए इसमें दो तीन चीजें और याद रखिए, आगे आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है। पहली बात तो ये कौन सी रिएक्शन हो जाती है, ये आपकी है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, इसको याद रखेंगे डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है, या इसको क्या बोलेंगे, इसको द्विविस्थापन अभिक्रिया बोलते हैं, ठीक है, द्विविस्थापन अभिक्रिया हो गई है। साथ ही साथ इसको आप एक और नाम से जानते हैं यहाँ पर, ये है आपकी प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। क्योंकि क्यों ये प्रेसिपिटेशन रिएक्शन है, क्योंकि इसमें जो बेरियम सल्फेट बनता है ये आपका व्हाइट प्रेसिपिटेट प्रोड्यूस करता है, ये प्रोड्यूस करेगा व्हाइट प्रेसिपिटेट। इस व्हाइट प्रेसिपिटेट को प्रोड्यूस करने की वजह से ये रिएक्शन आपकी, जो ये रिएक्शन है बेरियम क्लोराइड और सोडियम सल्फेट, अ, सोडियम सल्फेट की, जिसमें बेरियम सल्फेट और सोडियम क्लोराइड बनता है, ये आपकी द्विविस्थापित रिएक्शन है। और दूसरी बात है प्रेसिपिटेशन रिएक्शन है। इन दो नाम को इसको याद रखेंगे, सिर्फ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन नहीं है या सिर्फ प्रेसिपिटेशन रिएक्शन नहीं है या सिर्फ डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन नहीं है, ये रिएक्शन आपकी डबल डिस्प्लेसमेंट के साथ साथ प्रेसिपिटेशन रिएक्शन भी है। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, ठीक है, इसको याद रखेंगे। तो रिएक्शन वन हमारी क्या हो गई, ये आपकी डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो गई। अब बात कर लेते हैं दूसरी रिएक्शन की। तो ये आर वन तो हमारी डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, तो उसके हिसाब से हमारा ये वाला ऑप्शन होना चाहिए करेक्ट। अब देख लेते हैं नेक्स्ट रिएक्शन क्या है आपकी यहाँ बताई जा रही है। नेक्स्ट रिएक्शन है कि मैग्नीशियम ऑक्साइड की रिएक्शन आपकी कार्बन डाइऑक्साइड के साथ हो रही है और क्या बनाएगा आपका, ये आपका बना देता है मैग्नीशियम कार्बोनेट, ठीक है, M G C O three. तो ये यहाँ पर क्या होगा, किस तरह की अभिक्रिया देखने को मिली है आपकी, ये हो गया आपका ए, ये हो गया आपका बी और क्या बना रहा है एक प्रोडक्ट सी। इसका मतलब A plus B, A plus B मिलके बना रहा है सी। तो ये किस तरह की रिएक्शन हो जाती है, ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन के नाम से जानी जाती है। कॉम्बिनेशन रिएक्शन मतलब संयोजन अभिक्रिया, ठीक है। तो ये वाला आपका, तो ये वाले आपके में क्या हो जाएगा, यहाँ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है तो ये तो गलत हो गया, तो यहाँ पर डबल डिस्प्लेसमेंट दिख रहा है हमको। पहली वाली reaction, reaction one double displacement है और रिएक्शन टू आपकी क्या हो जाएगी, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। इसके हिसाब से आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। I hope ये पॉइंट आपको यहाँ पर क्लियर हुआ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, read the statement given below and choose the correct option. Physical changes are always reversible, no new product is formed in a physical change. तो देखो ये जो बात यहाँ पर करी गई है कि फिजिकल चेंजेस की भौतिक परिवर्तन सर्वदा उत्क्रमणीय होते हैं या भौतिक परिवर्तन में कोई नया उत्पाद निर्माण नहीं होता। तो ये क्या है स्टेटमेंट को आपको सही चयन का स्टेटमेंट को देखना है। तो देखो यहाँ पर जो फर्स्ट वाली स्टेटमेंट है ना, ये गलत है। क्यों गलत है ये स्टेटमेंट? क्योंकि physical changes are always reversible, यहीं पे ये बात हो जाती है गलत, ऑलवेज रिवर्सिबल नहीं होते। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं कि मैंने घास, मेरे पास घास थी, मैंने घास को क्या कर दिया, काट दिया। अब जब मैं घास को काट दूंगी तो क्या मैं वापस से घास को लगा पाऊंगी उसी तरह से? नहीं। या मैंने अगर पेपर है मेरे पास और पेपर को मैंने टुकड़ों में काट दिया, टुकड़े टुकड़े छोटे छोटे टुकड़े हो गए, तो ये छोटे टुकड़े से वापस से मैं पेपर बना पाऊंगी? नहीं। तो है तो ये भौतिक परिवर्तन की क्या है, सिर्फ एक फिजिकल उसके गुण में बदलाव हो रहा है, फिजिकली उसमें बदलाव हो रहा है, भौतिकली भौतिक क्या है बदलाव हो रहा है, पर कोई नया सब्सटेंस नहीं बन रहा है, है तो ये फिजिकल चेंज, ठीक है, है तो ये क्या है भौतिक परिवर्तन। पर क्या ये भौतिक परिवर्तन वापस से क्या है इसको वैसा का वैसा बनाया जा सकता है? तो नहीं। तो इसलिए यहाँ पर ये बात हो जाती है कि हाँ physical changes may और मे not be reversible होता तो स्टेटमेंट ठीक होती, पर ऑलवेज रिवर्सिबल है तो ये स्टेटमेंट गलत है। इसके बाद आपकी आ जाती है no new product is formed in a physical change. हाँ ये बात ठीक है कि भौतिक परिवर्तन में कोई नया उत्पाद निर्मित नहीं होता, ये बात सत्य है, ठीक है। तो इस हिसाब से हमको देखना है। तो S one is true, S one तो गलत हो जाएगा, S two S two is false, ये हमारा ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, S one is false and S two is true, कि एस वन क्या है गलत है और एस टू इज ट्रू है। तो ये बात सत्य है यहाँ पर कि एस वन क्या है गलत है और एस टू ट्रू है। और फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है कि both S one and S two are true, तो वैसे ही गलत है, बोथ ट्रू है वैसे ही गलत है, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके सारे जोन्स में अभी आपको यहाँ पर इसी पेपर में पूरा एक बार लिखवा दूंगी, जिससे कि अगली बार कभी भी क्वेश्चन आएगा तो आपका गलत नहीं होगा, ठीक है। चलो आओ देख लेते हैं match the following for the flame of a candle. और ये आपका है ना क्लास एथ एनसीईआरटी का ये क्वेश्चन है, ठीक है। Hottest part, moderately hottest part या लीस्ट हॉटेस्ट पार्ट, सर्वाधिक गर्म गर्म भाग या मध्यम गर्म भाग या न्यूनतम गर्म भाग। इसमें आपका अंजलि मोम की वाष्प का अंतरतम भाग या आंशिक दहन के बीच का भाग या पूर्ण दहन का बाह्यतम भाग, ठीक है, कौन सा भाग कौन सा होता है। चलिए आइए सारा को डीपली मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करती हूँ। चलो तो जल्दी से देख लेते हैं। एक ये मेरे पास कैंडल है और इस कैंडल में जस्ट अ सेकेंड, हाँ इस कैंडल में ये है मेरे पास इसकी लॉ, ठीक है। अब चलिए समझते जाएंगे। तो डार्क जोन क्या हो जाता है आपका, ये डार्क जोन अंदर वाला जोन होता है, इसको हम बोलते हैं, ये वाला जोन जो हो जाएगा इसको बोलते हैं डार्क जोन। अब डार्क जोन के कुछ पॉइंट्स हैं, इसको जरा समझ लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या हो जाएगा, ये इनर मोस्ट पार्ट होता है, इनर मोस्ट जोन होता है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, मेल्टेड जो वैक्स है, यहाँ पर वैक्स क्या होती है, मेल्ट होती है, है ना, आपने देखा होगा थोड़ा गीला गीला दिखता है। तो ये जो मेल्टेड वैक्स है, ये मेल्टेड वैक्स करती है वेपोराइज, ठीक है। फिर ये क्या है, ये थर्ड इसका पॉइंट हो जाएगा, इस, इस जोन को बोलते हैं जोन ऑफ नो कंबशन, मतलब यहाँ पर कोई भी कंबशन की प्रक्रिया नहीं होती है, ठीक है। फिर बात कर लेते हैं चौथा पॉइंट की कि डार्क जोन क्या होता है। Dark zone is least hot zone, least hot zone. अब ये चार पॉइंट्स के अलावा पांचवा कोई भी पॉइंट नहीं होगा जो आपके आप, जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। अब बात कर लेते हैं किस जोन की। अब हमारा सेकंड जोन आ जाता है luminous zone. Luminous zone, luminous zone क्या है, ये डार्क जोन को जो सराउंड करने वाला जोन होता है इसको बोलते हैं ल्यूमिनस जोन। ये इसके ये बाहरी भाग वाला जोन क्या है, ये आपका, ये हो गया आपका ल्यूमिनस जोन, ठीक है। अब ल्यूमिनस जोन के कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु हैं जिसको यहाँ पर नोट कर लेंगे। पहला पॉइंट क्या हो जाएगा कि surrounds the dark zone, surrounds the dark zone, ठीक है। फिर क्या होता है, देखो आप इस ये क्वेश्चंस जिस हिसाब से मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ ना, इससे आपके पूरे पूरे चैप्टर्स का टॉपिक्स कंसेप्ट पूरा क्लियर होता चलेगा, तो इस सेशन से जरूर जुड़िएगा। क्वेश्चन, अ, पॉइंट टू क्या हो गया, ये होता है आपका ब्राइटेस्ट जोन, ठीक है। टू एक्स पर देखना पड़े पर देख जरूर लीजिएगा। फिर ये क्या हो जाता है, zone of, very important line है, वेरी इंपॉर्टेंट, लाल से लिखूंगी मैं इसे, zone of incomplete, zone of incomplete combustion, मतलब यहाँ पर जो कंबशन हो रहा है वो कैसा होता है, इनकम्प्लीट होता है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट क्या हो जाएगा आपका इसका, फोर्थ पॉइंट हो जाएगा ये होता है जोन आपका मॉडरेटली हॉट जोन, ठीक है। ये पॉइंट्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट थे इसके, जो कि मैंने यहाँ पर आपको लिखवाया। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम आपकी नॉन ल्यूमिनस जोन की। नॉन ल्यूमिनस जोन आपका, जस्ट अ सेकेंड, चलिए अब बात करेंगे हम नॉन ल्यूमिनस जोन की, ठीक है। तो नॉन ल्यूमिनस जोन में क्या हो जाएगा, ये होता है आपका आउटर मोस्ट जोन। ये इसको अगर मैं आपसे यहाँ पर दिखाऊं तो ये जो बाहर का ये जोन है ये हो जाता है आपका नॉन ल्यूमिनस जोन, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका नॉन ल्यूमिनस जोन। चलो इसके पॉइंट्स लिखते थे। पहला पॉइंट क्या हो जाएगा, ये आपका आउटर मोस्ट जोन होता है। सेकेंड पॉइंट क्या इंपॉर्टेंट है इसमें, ये जोन होता है इनविजिबल, वेरी इंपॉर्टेंट, वापस से जोन इनविजिबल होता है। तीसरा होता है zone of complete, zone of complete combustion, ठीक है, जोन ऑफ कंप्लीट कंबशन ये कैसा होता है, ये इसमें फोर्थ पॉइंट याद करेंगे, मोर हीट होती है। फिफ्थ पॉइंट क्या होता है, ये होता है आपका हॉटेस्ट जोन। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स क्या थे, इंपॉर्टेंट थे, जो कि आपको याद रखने। अब आइए वापस से आते हैं क्वेश्चन के ऊपर कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है और क्वेश्चन का हमें आंसर क्या देना है। ठीक है, तो हमें बताना है कि हॉटेस्ट जोन कौन सा होता है। तो अब आप समझ गए होंगे कि सबसे गर्म भाग कौन सा होता है, जो हॉटेस्ट जोन, ये होता है आपका आउटर मोस्ट जोन। ठीक है ना, आउट, तो हॉटेस्ट जोन से क्या मार्क कर सकते हैं आप यहाँ पर, आउटर मोस्ट जोन हॉटेस्ट होता है, मॉडरेटली आपका बीच होता है, लीस्ट हॉट कौन सा होता है आपका, इनर मोस्ट जोन आपका सबसे क्या होता है, कम हॉट होता है, जहाँ पे अनबर्ट वैक्स वेपर्स के फॉर्म में आपको देखने को मिलती है। तो आपका इस हिसाब से क्या हो गया, एक ऑप्शन हो गया थ्री के साथ, फिर आपका, अ, बी का ऑप्शन किसके साथ हो गया, टू के साथ, और ये हो गया वन। तो थ्री टू वन हमको देखना है, थ्री टू और वन, इसका मतलब ऑप्शन नंबर फोर हमारा करेक्ट उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आई होप ये पॉइंट आपको यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे, सारे जोन्स भी आपको यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following metals does not react with dilute hydrochloric acid? कौन सा मेटल डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ अभिक्रिया नहीं करता है? कौन सी धातु, अ, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से अभिक्रिया नहीं करती है? तो कौन सा हो जाएगा इसमें आपका ऑप्शन, ऑप्शन नंबर टू। आइए कुछ बातों को रिएक्ट कर लेते हैं, सॉरी कुछ बातों को समझ लेते हैं, सॉरी कुछ बातों को रिएक्ट कर लेते हैं बोल रही हूँ मैं। तो ये कॉपर जो है ये आपका यहाँ पर याद रखेंगे, copper reacts with hot hot and concentrated sulphuric acid, और ये क्या बनाता है, ये बनाता है आपका कॉपर सल्फेट। जब रिएक्शन हो जाएगी तो बन जाएगा कॉपर सल्फेट, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड और वाटर। ठीक है, तो यहाँ पर क्या याद रखना है आपको कि ये जो अभिक्रिया है ये आपकी concentrated sulphuric acid, concentrated sulphuric acid के साथ बनाता है, मतलब एच टू एस ओ फोर और कौन सा कंसंट्रेटेड एच सी एल के साथ रिएक्शन नहीं करता है, कौन, कॉपर। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Read the following below and choose the correct option. अब ये हॉरिजन्स वाले भी बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किए हैं, आप जाइए जाकर ctet July 2024 की प्लेलिस्ट को स्क्रॉल करिए। इसमें सॉइल का एक टॉपिक मैंने पढ़ाया है, सॉइल के हॉरिजन्स हो गए, सॉइल जितने डिफरेंट टाइप्स की होती है, किधर कौन सी सॉइल में कौन सी क्रॉप ग्रो होती है, जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो जाकर जरूर देखो, उस, उस, उस प्लेलिस्ट को स्क्रॉल करके देखो, आपको आपके काम की वीडियोज मिल जाएँगी। चलो देख लेते हैं। Growth and branching of roots, आपको करेक्ट स्टेटमेंट देखनी है। Growth and branching of roots in A and B horizon is advantageous for absorption of water and minerals. अच्छा ठीक है, देखते हैं।
A and B horizons are rich in water, minerals and humus. ठीक है, देखते हैं। तो यहाँ पर क्या है, ए और बी संस्तर स्थितियों पर जड़ों की वृद्धि एवं शाखन जल एवं खनिजों के अवशोषण के लिए लाभदायक होता है। ए और बी संस्तर स्थिल जल खनिजों का एवं खाद्य में समृद्ध होता है। तो इसके हिसाब से जो देखो growth and branching of roots in A and B horizon, जो आपके हॉरिजन्स होते हैं कुछ इस तरीके के, यहाँ पर समझेंगे इसको। ये जैसे आपकी सॉइल प्रोफाइल हो गई, ये सॉइल प्रोफाइल में यहाँ पर क्या है, आपके पेड़ पौधे लगे हुए हैं, ठीक है। ये हो गया आपका पेड़ पौधा लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर आपके पेड़ पौधे हैं। अब कुछ हॉरिजन्स हैं जो कि इसमें डिवाइडेड है। पहला हो गया आपका ए हॉरिजन, फिर हो गया आपका बी हॉरिजन, फिर हो गया आपका सी हॉरिजन, और फिर हो जाती हैं यहाँ पर बेड रॉक्स। तो अब आपको क्या है कि ए और growth and branching of roots in A and B horizons का मतलब यहाँ पर ब्रांचेस इसके रूट्स के अंदर तक आते हैं, ठीक है। तो ये क्यों एडवांटेजेस होते हैं for the absorption of water and minerals. तो सही बात है, ये बात बिल्कुल सत्य हो जाती है कि ए और बी संस्तर स्थितियों पर जड़ों की वृद्धि एवं शाखन जल के खनिजों अवशोषण के लिए लाभदायक होती है। तो ये क्या रूट्स का ही तो एब्जॉर्ब, रूट्स ही तो एब्जॉर्ब कर रहे हैं सब चीजों को। फिर ए और, और जब ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं खनिज और पानी को, तो इसके हिसाब से क्या हो जाता है, ए और बी जो होती है रिच इन वाटर हो जाती है, मिनरल्स हो जाती है, और ह्यूमस कहाँ से प्रेजेंट होता है, जो डेड रिमेन्स होते हैं, जो यहाँ पर जीव जंतु मर जाते हैं, उनसे क्या है यहाँ पर खाद्य जो ह्यूमस जो है वो प्रेजेंट रहता है। तो ये भी बात सत्य है। तो इसके हिसाब से आपका जो खनिज और खाद में जो बढ़, बढ़, ज्यादा बढ़ोतरी होती है वो किसके कारण होती है, रूट के कारण होती है। और, और खाद कहाँ से मिलती है, मरे हुए जैव पदार्थ से। तो इसके हिसाब से एस वन एस टू दोनों ठीक है, और एस टू क्या है, सही व्याख्या है। तो उसके हिसाब से आपका फर्स्ट, फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि both S one and S two are true and S two is the correct explanation of S one. ठीक है, आई होप ये पॉइंट यहाँ पर क्लियर हो गया होगा और ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन था, अगली बार पूछा जा सकता है। अब देखो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो कि याद कर लो बहुत अच्छे से, मैं यहाँ पर नोट भी कर दे रही हूँ, टाइम आपको जरूर लग रहा होगा ज्यादा, पर आपके कॉन्सेप्ट्स और आपकी चीजें जो है वो क्लियर होती चल रही हैं। ए जो हो जाती है ये आपकी टॉप सॉइल होती है। दूसरी बात इंपॉर्टेंट है कि ये मृदा जो होती है वो उर्वर होती है, ठीक है। फिर साथ साथ ये होती है आपकी रिच इन ह्यूमस में रिच होती है, इसमें ह्यूमस बहुत ज्यादा होता है। फिर ये होती है आपकी डार्क कलर की, ये सारे पॉइंट्स आपके क्या है, टॉप सॉइल के हैं। फिर ये मुलायम होती है, ए वाली जो ए होरिजन की मैं बात कर रही हूँ ये कैसी होती है, मुलायम होती है, ठीक है। फिर साथ ही साथ क्या होती है, ये साद्र होती है, मतलब पोरस होती है। फिर इसमें क्या हो जाता है, ये ये मैक्सिमम वाटर रिटेन करती है, मैक्सिमम वाटर रिटेन करती है, ठीक है। ये टॉप सॉइल होती है, शीर्ष मृदा क्षितिज मृदा होती है। अब बात कर लेते हैं बी होरिजन की। तो बी होरिजन में क्या होता है, लेस ह्यूमस होता है, बट मोर मिनरल्स, इसमें खनिज जो होते हैं वो ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है, मोर मिनरल्स होती है, ये होती है हार्डर होती है, ठीक है, और मोर कॉम्पैक्ट होती है, ज्यादा एकदम उसकी मिट्टी के जो कण है वो एकदम चिप-, एक दूसरे से चिपके होते हैं, ठीक है। सी, अब आपका सी जोन क्या हो जाती है, सी जोन आपके स्मॉल रॉक्स की जोन होती है, और डी जोन क्या होता है आपका, ये hard and difficult to dig, जिसको आप बोलते हैं बेड रॉक्स, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सारे पॉइंट्स यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। Which of the following is, is in are the inorganic impurities of sewage. निम्नलिखित में से क्या मत जल की अकार्बनिक अशुद्धियाँ हैं? तो क्या है, यूरिया है कि फॉस्फेट है कि पेस्टिसाइड्स है, वेजिटेबल वेस्ट है, क्या है इसका आंसर? तो यहाँ पर कुछ कुछ ऑर्गेनिक इंप्योरिटीज होती हैं और कुछ आपकी इनऑर्गेनिक इंप्योरिटीज होती हैं। तो यहाँ पर कैसे क्या पूछा गया है, अकार्बनिक अशुद्धियों की बात हो रही है, तो अकार्बनिक अशुद्धियां क्या-क्या हो जाएँगी, नोट करेंगे पॉइंट को। आ, हम बात कर रहे हैं इनऑर्गेनिक की, ठीक है। तो अकार्बनिक, अकार्बनिक, तो अकार्बनिक अशुद्धियां कौन-कौन सी हो जाएँगी, जैसे कि हो गया आपका नाइट्रेट, फिर हो गया आपका फॉस्फेट, ये क्या हो गई आपकी अकार्बनिक अशुद्धियाँ हो गई। और साथ ही साथ आपका क्या है, यहाँ पर पूछा है which of the R, R पूछा गया इनऑर्गेनिक, तो क्या हो जाएगा, यूरिया है क्या आपका, फॉस्फेट है इसका आंसर, ठीक है। फॉस्फेट हो किया तो नाइट्रेट होता तो भी होता, तो फॉस्फेट है तो यूरिया आपका नहीं है, ठीक है। साथ ही साथ आपका ये पेस्टिसाइड्स नहीं है, वेजिटेबल वेस्ट नहीं है, तो इसके हिसाब से आपका सिर्फ हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसके हिसाब से। अब यहाँ पर आप अकार, अकार्बनिक है तो इसके हिसाब से आप ऑर्गेनिक वेस्ट भी यहाँ पर समझेंगे, ऑर्गेनिक वेस्ट या ऑर्गेनिक इंप्योरिटीज यहाँ पर समझेंगे, ठीक है। चलो फर्स्ट इंप्योरिटी देख लेते हैं, क्या हो जाएगा आपका, ह्यूमन फीसेस, जो ह्यूमंस का मल होता है वो भी इसमें आ जाता है, ठीक है। फिर आपका एग्जाम्पल हो जाएगा एनिमल का जो मल होता है, जो जानवरों का मल होता है वो भी इसमें आ जाएगा, ठीक है, F A E C E S, ठीक। फिर आ जाता है यूरिया आ जाता है, ठीक है। फिर आ जाता है इसमें पेस्टिसाइड्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रख लेना। फिर आ जाता है इसमें हर्बिसाइड, ठीक है। फिर आ जाता है इसमें फ्रूट एंड वेजिटेबल वेस्ट। तो ये सारे एग्जाम्पल किसके हो जाते हैं आपके ऑर्गेनिक वेस्ट के और अकार्बनिक और कार्बनिक अशुद्धियों के, ठीक है। कार्बनिक और अकार्बनिक अशुद्धियाँ अब आपको समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which of the following are true for sexual reproduction in plants? Two plants are essential for sexual reproduction. Only insects are agent in pollination. फिर नेक्स्ट क्या है, fertilization occurs only after pollination. Plants are obtained from seeds, ठीक है। तो two plants are essential for sexual reproduction, ऐसा जरूरी नहीं है कि टू प्लांट्स की आवश्यकता होती है। सिंगल प्लांट में भी अगर सिंगल प्लांट है, अगर सिंगल पादप है मेरे पास और उसमें क्या है आपका मेल मेल पार्ट और आपका फीमेल पार्ट, ठीक है। मेल पार्ट में क्या हो जाएगा आपका एंथर और क्या आता है आपका और फिलामेंट, जिसको मिलाकर बनता है क्या, स्टेमन, ठीक है। और ये कैसे होता है, कुछ इस तरीके का होता है। तो ये ऊपर वाला भाग क्या हो जाता है, ये वाला भाग हो जाता है एंथर, जस्ट अ सेकेंड, ये भाग हो गया आपका एंथर और ये भाग हो गया आपका फिलामेंट, तंतु, ठीक है। तो ये एंथर और फिलामेंट मिला के स्टेमन मिल जाता है। फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को बोलते हैं पिस्टिल, जिस जो किस किस चीजों से बना होता है, ओवरी, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी। ये ऊपर वाला भाग क्या होता है, स्टिग्मा, जहां पर पॉलन ग्रेन आकर चिपकता है, ये होता है स्टाइल, और नीचे वाली होती है ओवरी, यहाँ पर होते हैं ओव्यूल्स, ठीक है, अंडाशय। चलो अब बात कर लेते हैं यहाँ पर स्टिग्मा पर क्या आकर स्टिक होता है, पोलन ग्रेन्स आकर स्टिक होते हैं और फिर पोलन ट्यूब का जनरेशन होता है। तो और इस एंथर के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, पोलन ग्रेन्स, ठीक है, इसके अंदर प्रेजेंट है पोलन ग्रेन्स। अब ये पिस्टल जो है ये फीमेल पार्ट है, तो ये जो पिस्टल और ये स्टेमन, ये दोनों आपका सेम प्लांट पे भी प्रेजेंट हो सकता है और ये आपका डिफरेंट प्लांट पे भी प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि कोई भी टू प्लांट्स की जरूरत है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को कराने के लिए। तो single plant can also lead to sexual reproduction, पहला पॉइंट गलत हो जाता है, ठीक है। Only insects are agents of pollination, तो ये भी गलत है, यहाँ पर ओनली नहीं आएगा क्योंकि इंसेक्ट्स के साथ साथ क्या पॉलिनेशन की प्रक्रिया जिसमें कि आपका pollen grains from anther to to stigma जाकर क्या है, उड़ के, उड़ देखो अब स्टिग्मा जाता है, ठीक है, अभी जाता है तो जाता किस किस एजेंट से हो सकता है, इंसेक्ट से भी जा सकता है, फिर आपके विंड से भी जा सकता है, और भी कोई क्लाइमेटिक कंडीशन है उनसे भी आ सकता है, या खुद के हाथ से टच करने से आ सकता है। तो ये क्या हो जाएंगे, ये सब एजेंट्स होते हैं जो कि पॉलिनेशन में हेल्प करते हैं। तो ओनली इंसेक्ट्स वाला पॉइंट भी गलत हो गया। फिर नेक्स्ट बात है फर्टिलाइजेशन अगर ओनली आफ्टर पॉलिनेशन, तो हाँ ये बात सत्य है कि जब पॉलिनेशन की प्रक्रिया हो जाएगी तभी फर्टिलाइजेशन, तभी निषेचन की प्रक्रिया होगी। निषेचन केवल परागण के पश्चात ही होगा, तो ये बात सत्य है। जब पॉलिनेशन हो जाएगा, जब एंथर, देखो एंथर है, अब एंथर के अंदर क्या प्रेजेंट है आपका, एंथर के अंदर पोलन ग्रेन्स प्रेजेंट है। जब ये टूटता है यहाँ से तो पोलन ग्रेन्स उड़ते हैं। अब ये पोलन ग्रेन्स जाकर कहाँ पे स्टिक हो जाते हैं, स्टिग्मा पर जाकर स्टिक हो जाते हैं। ये है स्टिग्मा, ठीक है, ये है स्टिग्मा। तो यहाँ पर जाकर क्या हो जाएंगे, पोलन ग्रेन्स आकर स्टिक हो जाएंगे। तो जब ये पॉलिनेशन की प्रक्रिया पहले हुई और इसके बाद जाकर ये पोलन ट्यूब जाकर अंदर इसमें एंटर हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर क्या है आपके ओवरी के अंदर ओव्यूल्स प्रेजेंट है। तो यहाँ पर फिर जब यहाँ पर क्या होता है, आपकी निषेचन की प्रक्रिया होती है, निषेचन, ठीक है, फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया। तो ये बात सत्य है, ये बात बिल्कुल स्टेटमेंट सही दी गई है। फिर plants are obtained from seeds, कि प्लांट्स जो है वो बीज से पाए जाते हैं, तो ये बात भी सही है। तो इसके हिसाब से हमारा ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट उत्तर हो जाएगा, जिसमें सी और डी करेक्ट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या आपका, ये हो गया pick the odd one on the basis of respiratory organs. अब आपको निम्नलिखित में से श्वसन अंग के आधार पर किसी एक को अलग करना है, ऑड वन आउट, आपको किसी एक को अलग करना है, किसका कौन सा श्वसन जो है वो अलग होता है। तो देखो स्नेल का क्या हो जाएगा, सबके एक एक करके कर दिखते हैं। तो जितने भी इंसेक्ट्स होते हैं वो इंसेक्ट्स किसके करते हैं, या तो स्पाइरिकल्स या ट्रैकिया से करते हैं। तो आ, तो आइए देख सकते हैं। तो ग्रासहोपर किससे करता है, ग्रासहोपर करता है ट्रैकिया से। ठीक है, कॉकरोच किससे करता है, कॉकरोच भी करता है ट्रैकिया से। स्नेल किससे करता है, स्नेल करता है श्वसन आपके गिल्स से। एंट किससे करती है, एंट करती है स्पाइरिकल से। ठीक है, तो अब ये देखो, अब समझ लेते हैं क्या होता है। कोई भी इंसेक्ट है, जैसे इंसेक्ट है, ये मान लो मेरे पास ये कॉकरोच है, ठीक है, अब ये कॉकरोच देखने में बड़ा सुंदर बन गया है, तो इसके जो साइड की वॉल्स होती हैं इधर साइड में, यहाँ पर पाए जाते हैं स्पाइरिकल्स और अंदर प्रेजेंट होती है ट्रैकियल ट्यूब। ठीक है, अंदर प्रेजेंट है ये ट्रैकियल ट्यूब, कुछ इस तरीके से, इस तरीके से ये पूरी ट्रैकिया बनी होती है जहां पर गैसेस का आदान प्रदान होता है। तो ये हो गई आपकी ट्रैकिया। एयर एंटर होती है स्पाइरिकल से और फिर अंदर आ जाती है ट्रैकिया के लिए। तो ये है गैसियस एक्सचेंज की जगह। और स्पाइरिकल क्या है, स्पाइरिकल में एयर एंटर करती है स्पाइरिकल से। ठीक है, तो यहाँ पर ऑड वन आउट में क्या हो जाएगा आपका स्नेल, जो कि सारे इंसेक्ट्स जो हैं वो ऑल इंसेक्ट्स, बाकी सब इंसेक्ट्स हैं, और ऑल इंसेक्ट किससे करते हैं अपना श्वसन, ये स्पाइरिकल्स या फिर ट्रैकिया से करते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा, arrange the following statement in the correct order. अब आपको स्टेटमेंट बतानी है करेक्ट ऑर्डर में। Urine stored in urinary bladder is pass through the urinary. देखो इसमें ना किडनी, किडनी के पास, किडनी के पास ब्लड आता है, फिर ब्लड का क्या होता है, फिल्ट्रेशन होता है, फिर ब्लड से किस तरह से यूरिन बनती है, और किडनी से कहाँ से, किडनी से कैसे यूरिन जो है वो पास आउट होती है, तो उस पूरे स्टेप को यहाँ पर पूछा गया है। तो वो यहाँ पर अभी जरा समझ लेंगे, फिर इसके बाद हम लोग इसको स्टेप्स को भी समझ लेंगे। तो ये क्या हो गया, यहाँ पर समझेंगे जरा से, ये हो गई आपकी किडनी। ठीक है, दो किडनी प्रेजेंट होती है लेफ्ट और राइट में। यहाँ से निकलता है क्या, दो ट्यूब्स, और ये दो ट्यूब्स कहाँ पर जाकर मिलते हैं, एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर में जाकर मिलते हैं जहां पर यूरिन स्टोर होती है और फिर यहाँ से यूरिन निकल जाती है बाहर। अब इसके पॉइंट्स को समझ लेते हैं। ये तो हो गई आपकी किडनी, किडनी के बाद ये जो आपका ट्यूब दिख रहा है ये हो जाती है मूत्रवाहिनी, जिसको बोलते हैं यूरेटर। फिर ये हो जाता है ब्लैडर, जहां पर यूरिन जाकर स्टोर होती है, डबल डी ई आर होती है ब्लैडर की स्पेलिंग, मूत्राशय। फिर जो ये, ये आपका ये एरिया है जहां से रिमूव आउट हो जाती है मूत्र नलिका, ठीक है। तो किडनी में ज-, आकर क्या है, यूरिन ब्लड स्टोर होता है, फिर ब्लड में ब्लड का क्या होता है, फिल्ट्रेशन होता है, फिर फिल्ट्रेशन के बाद इस सारे प्रोसेस से इस ट्यूब से गुजरती हुई यहाँ पर जाके पूरी की पूरी यूरिन इकट्ठी हो जाती है, फिर रिमूव आउट हो जाती है। तो ये कौन-कौन से स्टेप्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं, किस त-, कौन-कौन से किस तरीके से स्टेप्स हैं ये भी आपको यहाँ पर देखने हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं क्या, सबसे पहले हमको ब्लड चाहिए, तो ब्लड वाला कोई ऑप्शन देखना है, तो ब्लड वाला ऑप्शन हमको दिख रहा है ये, तो ये हमारा पहला स्टेप हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप हमको देखना है क्या, blood containing useful and harmful substances reaches the kidney for filtration, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा आपका, यूजफुल सब्सटेंसेस। अब जो यूजफुल सब्सटेंसेस हैं उनको क्या होता है, उनका अवशोषण हो जाता है, वापस से वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं। फिर नेक्स्ट थर्ड क्या हो जाएगा, waste dissolve in water is filtered out as a urine in kidney. फिर फोर्थ क्या हो जाएगा, यूरेटर्स कैरी, फोर्थ हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। फिर फिफ्थ क्या हो जाएगा, ए। तो मतलब ureters carry urine to urinary bladder, ureters के ये जो आपके ये यूरेटर्स हैं ये कैरी करते हैं यूरिन को ब्लैडर तक, और urine stored in urinary bladder is passed out through urinary opening at the end of urethra, ठीक है, ये एंड में से निकल जाते हैं। तो आपका ऑप्शन इस हिसाब से कित-, कौन सा ठीक हुआ, जिसमें डी पहले आ रहा है, डी पहले आ रहा है, तो ये तो वैसे ही गलत हो गए। तो डी के बाद हमको देखना है, डी के बाद हमको देखना है सी, तो डी के बाद सी आपका ऑप्शन नंबर थ्री में आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। While preparing a dough for making cake, the cook add a pinch of yeast and sugar to dough and leaves it aside for few hours. Why does the dough smell sour after few hours? तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर क्या हो जाएगा आपका, due to production of, uh, carbon dioxide, या, uh, due to production of alcohol, या due to, uh, addition of sugar to yeast, या due to production of lactic acid. तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर देखेंगे जैसे ग्लूकोज है, ठीक है, ग्लूकोज की रिएक्शन हुई और ग्लूकोज की रिएक्शन में आपके यीस्ट का इन्वॉल्वमेंट हुआ और क्या प्रोड्यूस हुआ, ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन तो एयर में प्रेजेंट ही है। क्या बनेगा यहाँ पर, यहाँ पर बनेगा अल्कोहल, ठीक है, और प्लस क्या बन जाएगा सी ओ टू, और सी ओ टू की वजह से क्या होता है, डो फूल जाता है, ठीक है, फूल जाता है। फिर अल्कोहल कौन प्रेजेंट होता है, तो ये अल्कोहल क्या है आपका, इथेनॉल होगा प्रेजेंट, ठीक है, ये हो जाएगा C two H five O H, ethanol, ethanol, और ये यीस्ट की प्रेजेंस में होता है। तो ये, अ, इसकी वजह से क्या है, डो फूल गया सी ओ टू की वजह से। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, due to production of carbon dioxide नहीं, why does dough smell sour after few hours due to production of alcohol. ये अल्कोहल की वजह से खट्टा मतलब तो यहाँ पर आपको याद रखने वाला पॉइंट क्या है, मैं यहाँ पर नोट भी करके लिख दे रही हूँ, वेरी इंपॉर्टेंट नोट है ये, वेरी इंपॉर्टेंट नोट। पहला पॉइंट क्या है कि CO2 जो रिलीज होता है इससे क्या होता है, डो इंक्रीज होता है साइज में, ठीक है, फूल जाता है। दूसरी पॉइंट क्या है कि अल्कोहल जो रिलीज होता है, अल्कोहल रिलीज के कारण क्या प्रोसेस होता है, यहाँ पर आपका डो जो है स्मेल करता है कैसा, सौर, स्मेल सौर, और किसका है ये डो, आटे की जो स्मेल खट्टी खट्टी सी होती है वो अल्कोहल बनने की वजह से होती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि यहाँ पर कई लोगों ने गलती करी थी इस पेपर में जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड को टिक करके आ गए थे, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, प्रोडक्शन ऑफ अल्कोहल, ठीक, याद रखेंगे इस पॉइंट को। केक के लिए आटा गूंथते हुए रसोइये ने एक चुटकी यीस्ट और चीनी आटा में डाली और कुछ घंटों के लिए उसको रखकर छोड़ दिया। कुछ घंटों के बाद आटे में से खट्टी गंध आने लगी। उसका कारण क्या है, क्योंकि अल्कोहल उत्पन्न हो गया। तो खट्टी खट, खट्टे की बात हो जाएगी, खट्टा किसकी वजह से होता है, अल्कोहल की वजह से होता है, ठीक है। और आपका दो फूलता किसकी वजह से है, फूलता है कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से। तो इस दोनों पॉइंट को याद रखेंगे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, read the following statement and choose the correct option. Blood flow only in one direction in arteries, arteries have valve. चलिए अब इसको समझ लेते हैं कि धमनियां में रुधिर केवल एक दिशा में प्रभावित होता है, धमनियों में कपाट होता है। तो धमनियों में कपाट नहीं होता है, कपाट कहाँ प्रेजेंट होता है, कपाट आपका धमनियों की जगह नहीं, धमनियों के अलावा आपका कपाट होता है वेन्स, शिराओं में, वेन्स में, आर्टरीज और वेन्स दो चीज होती है, शिरा। तो शिरा में आपका क्या पाया जाता है, कपाट पाया जाता है। क्यों, क्यों ऐसा होता है, क्योंकि शिरा कैरी करती है डीऑक्सीयुक्त ब्लड, डीऑक्सी युक्त ब्लड शिरा कैरी करती है इसको। ये ब्लड जैसे अगर मान लो यहाँ से यहाँ फ्लो कर रहा है ब्लड, तो ब्लड वापस से नीचे ना आ जाए इसलिए यहाँ पर वॉल्स प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि ब्लड स्लोली फ्लो कर रहा है यहाँ पर और इसमें खराब ब्लड है जो कि डीऑक्सी युक्त ब्लड है, इसलिए वॉल्स की आवश्यकता होती है। पर धमनियाँ जो होती हैं, आर्टरीज जो होती हैं, ये कैसी, ये क्या, कैरी क्या करती हैं, आर्टरी कैरी करती है आपकी ऑक्सी युक्त ब्लड, और इसके लिए ये हाई प्रेशर से ब्लड फ्लो होता है, इसीलिए यहाँ पर क्या है, धम, उसकी कपाट की आवश्यकता नहीं होती। एक एक्सेप्शन यहाँ पर आप याद करेंगे कि पल्मोनरी आर्टरी एक ऐसी आर्टरी है जो कि कैरी करती है डीऑक्सी युक्त ब्लड, ठीक है। और साथ साथ पल यहाँ पर वेन्स की बात करेंगे तो एक्सेप्शन क्या हो गया, पल्मोनरी वेन एक ऐसी वेन है जो कैरी करती है ऑक्सी युक्त ब्लड, बल्कि सारे वेन्स तो कैरी करते हैं डीऑक्सी युक्त ब्लड, पर पल्मोनरी वेन ही एक ऐसी आर्टरी, सॉरी वेन होती है जो कि ऑक्सी युक्त ब्लड को कैरी करती है। तो इसके हिसाब से blood flow in one direction in arteries, ये बात सत्य है, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में मूव करता है, ये हार्ट से लेके डिफरेंट बॉडी ऑर्गन्स तक जाता है। फिर आर्टरीज हैव वॉल्स, तो आर्टरीज के पास वॉल्स नहीं होता। इसके हिसाब से आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का आंसर क्या होना चाहिए? Both S, S, S two is the correct explanation, तो ये गलत हो जाएगा। Both S one and S two are true and S two is not the correct explanation of S one, तो ये भी गलत हो जाएगा। इसके हिसाब से आपका ऑप्शन नंबर थ्री सही है कि S one is true but S two is false. Question number thirteen में चलते हैं। Consider the two situations given below. Exhaust fans is fitted on the walls near the ceiling in the kitchen. Exhaust fans is fitted near to window of the kitchen. तो ये क्या हो जाएगा? देखो इसमें एक ही कॉन्सेप्ट यूज होता है कि जो हमेशा हीट होती है, आपको इतना पता होना चाहिए जो हीट है, कोई भी चीज़ अगर गर्म होती है, हीट हो, गर्म होने से, गर्म होने से कोई भी चीज़ ऊपर जाती है, ठीक है, ऊपर जाती है। तो एग्जॉस्ट फैन इसीलिए ऊपर on the walls near the ceiling in the kitchen. तो एग्जॉस्ट फैन क्या है, near the ceiling of the, मतलब एकदम एकदम सीलिंग क्या होता है, एक कमरा है, कमरे का ये वाला भाग क्या है, सीलिंग है, तो इसका मतलब एकदम ऊंचाई पे लगाई जाते हैं, बात ठीक है। Exhaust fan is fitted near to the window of the kitchen, तो विंडो में लगाने की उतनी आवश्यकता नहीं है। अगर दोनों में कंपेयर किया जाए तो A is more effective, A हमारा क्या है, ए अधिक प्रभावी दिखाई दे रहा है। रसोई के छत में निकट द्वार पर निर्वात, निर्वातक पंखा लगा हुआ होता है, निर्वातक पंखा रसोई की खिड़की के साथ लगा होता है, तो ये साथ में नहीं, ये ऊंचे साइड में लगा होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, न्यूमेरिकल का क्वेश्चन है आपका ये। In a simple pendulum the distance between the mean position and extreme position is D, ठीक है। एक सिंपल पेंडुलम है, बना लेते हैं, ये कि हमारे पास पेंडुलम है जिसमें मीन पोजीशन तो ये हो गई और एक्सट्रीम पोजीशन ये हो गई, ठीक है, ये एक्सट्रीम पोजीशन हो गई। अब the distance between the mean position and extreme position is D, इसके बीच की दू-, दूरी देके रखी है आपको, यहाँ से यहाँ की दूरी देके रखी है डी, ठीक है। अब क्या है, the time taken by the bob to move distance D by four is T one. अब यहाँ मान लो ये आपका, इसको चार भाग में बांट दो, चार भाग में जल्दी से बांट देते हैं, एक भाग, दो भाग, तीन भाग, तो मतलब चार हो गए भाग। यहाँ पर क्या हो गया, इधर से इधर आने में ये टी वन लगा, ठीक है, फिर टी टू, फिर टी थ्री, फिर टी फोर, ऐसा किया। फिर क्या कह रहा है, the mean the time taken by bob to move distance D by four is T one. एक ये डी हर, हर क्या है डी बाय फोर, ये भी क्या है डी बाय फोर, ये भी क्या है डी बाय फोर, ये भी क्या है डी बाय फोर, तो हर डी बाय फोर में क्या है टी वन क्या है वो टाइम लग रहा है, ठीक है। What is the time period of the pendulum, pendulum का क्या टाइम पीरियड हो जाएगा, तो एक, एक, एक टी वन जाने के लिए क्या है, एक डी बाई फोर जाने के लिए, डी बाई फोर एक जाने के लिए क्या है टाइम टी वन है, तो पूरा डी, पूरा डी जाने के लिए क्या हो जाएगा, ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक तो डी है ना, तो पूरा डी जाने के लिए यहाँ पर हो जाएगा आपका फोर टी वन, ठीक है। फिर क्या पूछ रहा है, तो एक, एक मीन पोजीशन से यहाँ से अगर यहाँ से देखा जाए तो यहाँ से यहाँ जाने में उसको टाइम लगा कितना, फोर टी वन, ठीक है, फोर टी वन लगा। तो time period of a pendulum निकालने के लिए क्या हो जाएगा, देखो एक अगर मैं बात करूं उसकी आपके पेंडुलम की, तो यहाँ से पेंडुलम जब यहाँ जाता है फिर यहाँ मतलब एक बार गया, एक बार गया, फिर यहाँ से वापस यहाँ आता है तो दूसरी बार गया, अब यहाँ से वापस यहाँ जाएगा एक नई पोजीशन पे तो ये तीसरी बार गया, फिर यहाँ से वापस जब यहाँ आएगा चार बार गया। तो अगर एक बार जाने में फोर टी लग रहा है तो चार बार जाने में कितना लग जाएगा इसको, फोर इंटू फोर लग जाएगा। तो टोटल टाइम कितना हो जाएगा आपका, फोर फोर सिक्सटीन टी वन इसका टाइम हो जाएगा, टी वन सेकेंड, ठीक है। आई होप ये पॉइंट क्लियर हुआ होगा कि आपको एक जगह एक, एक का डी बाई फोर दिया था, ठीक है, एक जगह का डी बाई फोर दिया था, तो टोटल कितना हो जाएगा आपका, फोर्टी वन टाइम हो जाएगा, ठीक है ना। पूरा ए, एक डी बाई फोर जाने के लिए टी वन टाइम लग रहा है, तो पूरा डी जाने के लिए कितना हो जाएगा, फोर्टी वन हो जाएगा। तो और ये क्या है, चार बार इधर से उधर मूव कर रहा है, एक बार इधर जा रहा है फिर वापस आ रहा है, फिर इधर जा रहा है फिर वापस आ रहा है, तो four into four six T one seconds का इसको समय लगेगा, मतलब सिक्सटीन टी वन सेकेंड का इसको समय लगेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी से। Student are asked to plot a distance time graph for a data given below in table A and B. ठीक है, ए और बी में डाटा दिया है उसके हिसाब से बच्चे को क्या बोला गया है, ग्राफ उनको बनाना है, ठीक। Which just a second, just a second, just a second, हाँ, which A will be greater slope than B. अच्छा, इससे ये पूछा गया है कि किसका स्लोप कितना बड़ा होगा, कि ये ऑप्शन है आपके, और इस डिस्टेंस टाइम ग्राफ की जो टेबल है इससे आपको ग्राफ को प्लॉट करना है। चलिए आइए जल्दी से इस ग्राफ को बना लेते हैं। क्या हो जाएगा ग्राफ, ये आपका फर्स्ट वाला ग्राफ अगर मैं टेबल ए की बात कर रही हूँ और ये है आपका टेबल बी, तो डिस्टेंस जीरो है, डिस्टेंस यहाँ आपका डिस्टेंस हो गया, ये आपका डिस्टेंस हो गया और ये आपका यहाँ पर हो गया टाइम, ये हो गया टाइम। डिस्टेंस जीरो है, टाइम भी जीरो है, डिस्टेंस टेन है तो टाइम वन है, फिर डिस्टेंस ट्वेंटी है तो टाइम टू है, डिस्टेंस थर्टी है तो टाइम थ्री है। तो इसका मतलब हर एक हर एक एक इंटरवल पर एक एक सेकंड एक एक मिनट जो भी है उसके इंटरवल पर दस दस मीटर की दूरी बढ़ती चली जा रही है। तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हमारा स्ट्रेट लाइन कुछ इस तरीके से आएगा, ठीक है, ये दूरी इस तरीके से आएगी। नेक्स्ट वाले में देख लेते हैं, वापस से टाइम हो गया और ये डिस्टेंस हो गया, ठीक। तो यहाँ पर क्या है, जीरो है तो जीरो हो जाएगा डिस्टेंस, ये जीरो पोजीशन है। फिर आपका क्या है, डिस्टेंस थर्टी है, यहाँ पर थर्टी मार्क कर दिया, डिस्टेंस क्या है थ्री है। फिर सिक्सटी है, अब तीस तीस का अंतर देख रहे हैं और तीन तीन का अंतर देख रहे हैं, छह है। फिर यहाँ पर साठ है तो यहाँ पर नौ है, तो मतलब हर तीस मीटर की दूरी पर वो तीन सेकेंड, मतलब तीन सेकेंड में तीस मीटर की दूरी वो तय कर रहा है, ठीक है। तीन सेकेंड में तीस मीटर की दूरी तय कर रहा है। इस हिसाब से छह सेकंड में कितना करेगा, साठ, सात मीटर की दूरी तय, तय करेगा। तो इस हिसाब से मतलब ये भी क्या हो जाएगा आपका स्ट्रेट लाइन। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, A will be greater slope than B, slope in A, B will be, uh, greater, have a greater slope and then A, या slope in A and B are equal. तो ये क्या है, इक्वल इंटर ऑफ टाइम, टाइम पे इक्वल इंटर ऑफ गैप्स है, तो इसके हिसाब से यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट उत्तर हो जाएगा कि slope in A and B will be equal. ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, ये जस्ट सेकंड सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है ये। चलिए, what will happen to the size of the image formed in a convex lens if the object is positioned beyond the center of curvature and the thickness of lens is reduced? ठीक है, क्या बोला यहाँ पर, थिकनेस लेंस की क्या कर दी गई, रिड्यूस कर गई। क्वेश्चन बहुत अच्छा है। और क्या है यहाँ पर, पोजीशन देखो क्या हो गया, लाइन हो गई, यहाँ पर ये हो गया आपका कॉन्वेक्स लेंस।
ये आपका बना।
ठीक, कॉन्वेक्स लेंस ये इधर हो गया, इसके सब बगल में फोकस होता है। अब फोकस का जस्ट इधर होता है टू एफ, और टू एफ क्या होता है, यही होता है क्या, सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो यहाँ से कुछ इस तरीके से बनाएंगे तो पूरा का पूरा क्या है वो सर्किल, मतलब ये ऊपर से नहीं बनेगा, ये, ये आपका जो लेंस है, लेंस की मैं बात बता रही हूँ, तो ये इस तरीके से पूरा गोला बन जाएगा। तो टू एफ को ही सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, एफ टू हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू एफ टू हो जाएगा। ठीक है, तो अब क्या है, if object is placed beyond the centre of curvature, मतलब अब ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा गया है, बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा गया है, तो इमेज की फॉर्मेशन कहाँ होगी या इमेज कैसी होगी, इमेज का साइज क्या होगा, ये पूछा गया। तो आपकी इमेजेस कैसे बन जाएंगी आपकी, यहाँ पर एक सीधी रेखा जाती है यहाँ से, और कहाँ से निकलती है, एफ टू से निकलेगी। ठीक है, एफ टू से निकली, यहाँ से निकली और एक इससे जाएगी और यहाँ से निकलेगी, तो आपका कहाँ बनेगा, between F, F and F two बनेगी। और इमेज कैसी बन जाएगी, ये जब बनाएंगे ढंग से स्केल से तो आपको इमेज देखने को मिलेगी छोटी, तो साइज क्या हो जाएगा, the size of the image will decrease. ठीक है, इसी तरह से बाकी सारी इमेजेस भी बनती हैं, और ये जरूर देख लेना एक बार बाकी सारी इमेजेस को। और इसका मैंने प्रॉपर Explanation लाइट के चैप्टर में दिया है जिसमें सारी इमेजेस को समझाया है, तो जाकर जरूर उस दे, देख लो कि कहाँ किस तरह की इमेज बनती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which of the following is not true regarding the sound and light. ध्वनि और प्रकाश के संदर्भ में से निम्नलिखित में से क्या सत्य है। Vibrations are necessary for producing sound, तो ये बात तो बिल्कुल सत्य है कि वाइब्रेशन की आवश्यकता होती है साउंड को प्रोड्यूस होने में। अच्छा, एक चीज और, अ, उस वाले क्वेश्चन में समझ लेंगे, एक चीज और इम्पोर्टेंट, अ, थोड़ा ध्यान रखेंगे, मैं लिख भी देती हूँ यहाँ पर, फिर क्वेश्चन साउंड वाला करते हैं कि थिकनेस जब घटाते हैं, थिकनेस घटाने से फोकल लेंथ बढ़ती है, ये याद रखेंगे। ठीक है, बढ़ती है। और इमेज साइज क्या हो जाता है, भी बढ़ जाती है।
तो मैंने यहाँ पर क्या आपको शायद बता दिया था, मैंने आपको आंसर दे दिया था ऑप्शन नंबर टू, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू नहीं होगा, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, इमेज साइज आपकी बढ़ जाएगी। क्यों? अगर यहाँ पर देखो thickness of the lens reduce नहीं लिखा होता, ठीक है, याद रखेंगे मैं क्या बोल रही हूँ, अगर thickness of the lens reduce नहीं होता तो, तो आपका आंसर होता डिक्रीज वाला ऑप्शन नंबर टू, पर यहाँ पर thickness of the lens reduce लिख दिया है, इसलिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा आपका, size of the image will increase, image का साइज क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। क्यों क्यों बढ़ता है? क्योंकि फोकल लेंथ बढ़ जाती है, फोकल लेंथ की बढ़ने से इमेज का साइज भी क्या है, बढ़ जाता है, ठीक है। इस पॉइंट को नोट कर लेंगे। चलो, which of the following are true regarding the sound and light, ध्वनि और प्रकाश के संदर्भ में, में से निम्नलिखित में से क्या सत्य है कि vibrations are necessary for producing sound, तो ये बात बिल्कुल सत्य है कि वाइब्रेशन की आवश्यकता होती है, ध्वनि उत्पन्न करने के लिए कंपन की आवश्यकता होती है। Sound travels slower than light, तो ये बात भी आपकी क्या है, ऑप्शन साउंड प्रकाश से ध्वनि धीमी चलती है, तो ये भी बात क्या है, बिल्कुल सत्य है कि प्रकाश ध्वनि तेज, सॉरी लाइट जो है वो तेज चलती है और साउंड जो है धीमी चलती है, ठीक है। Both light and sound require a medium to propagate, तो light does not require medium to propagate, sound को मीडियम की आवश्यकता होती है, तो ऑप्शन नंबर ए और बी करेक्ट हो जाएगा आपका, इसलिए मतलब ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a balloon is placed on the mouth of a plastic bottle, the bottle is placed in a hot water and then placed in a cold water, what will happen to the balloon?
क्वेश्चन क्या है?
तो देखो क्या किया कि जैसे ही एक बलून था, जो डिफ्लेटेड बलून था, मतलब फूला हुआ बलून नहीं था, यहाँ पर इसकी नोजल लगी हुई है, अब इसके ऊपर क्या कर दिया, एक बलून को लगा दिया प्लास्टिक बॉटल पे, एक ये बलून था जो कि फूला नहीं था। The bottle is placed in a hot water, अब इसको कहाँ पर रख दिया, इसको एक गर्म पानी में जाकर इसको रख दिया। यहाँ पानी कैसा है, हॉट है, उबलता हुआ है, यहाँ पर इसकी भाप निकल रही है। जैसे ही ऐसा करेंगे तो ये बलून कैसा हो जाएगा आपका, ये बलून तुरंत क्या हो जाएगा, फूल जाएगा, क्योंकि हॉट एयर के जो आ, क्या होते हैं मॉलिक्यूल्स होते हैं वो क्या है, एक्सपैंड करते हैं और एक दूसरे की जगह जाते हैं, तो ये सारी की सारी यहाँ पर क्या हो गई, गैस इसमें भर जाएगी। अब जैसे ही बॉटल को क्या करेंगे, वापस से ठंडे में डाल देंगे, तो ठंडे में क्या हो जाएगा, स्क्वीज आउट हो जाएगा, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पे है कि स्टेप ए में तो क्या हो जाएगा, इन्फ्लेट हो जाएगा, और स्टेप बी में क्या हो जाएगा, डिफ्लेट हो जाएगा। मतलब वापस से जब इसको ठंडे पानी में डालेंगे, अब इसको ठंडे पानी में डाल दिया तो ये कैसे वापस से पिचकू बन जाएगा, ठीक है। तो चरण ए में फूल जाएगा और चरण बी में पिचक जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, आज का आखिरी question, what should be the characteristic of a fuse. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जामों में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कि फ्यूज की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। तो फ्यूज में thin wire, low resistivity, low melting point, कि मोटा तार। तो फ्यूज में क्या क्या पॉइंट्स होते हैं यहाँ पर नोट कर लेंगे, इंपॉर्टेंट है ये, मैं यहाँ पर सारे पॉइंट्स नोट करवा देती हूँ। तो देखिए सबसे पहली बात है, इसमें पहला पॉइंट आप नोट करेंगे कि इसमें ऐसा मेटल लिया जाता है, metal used is such that its melting point is low, मतलब ऐसा मेटल लेते हैं जिसका गलनांक सबसे कम होता है, ठीक है, सबसे कम होता है, ऐसे मेटल का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट याद करना है आपको कि टिन एसएन और लेड पीबी, ठीक है, टिन और लेड का उपयोग ज्यादातर किया जाता है क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, बहुत कम होता है, ठीक, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इसको याद रखेंगे। थर्ड पॉइंट क्या आपको याद रखना है कि जैसे ही टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ता है, जैसे ही टेम्परेचर तापमान बढ़ता है तो क्या हो जाएगा, जो आपका ये तार जो है यहाँ पर टूट जाता है, ठीक। चौथा पॉइंट क्या याद रखेंगे कि फ्यूज वायर का क्या होना चाहिए, फ्यूज वायर की मिनिमम न्यूनतम लिमिट होनी चाहिए, ठीक है, होनी चाहिए। फिफ्थ पॉइंट क्या है, इसमें आपको याद रखना है कि मेल्टिंग पॉइंट लो होगा और रेजिस्टिविटी प्लस, यहाँ पर प्लस का साइन है, प्लस रेजिस्टिविटी क्या हो जाएगी, हाई होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स को आपको याद रखना है, इन सबको नोट करते चलिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। तो यहाँ पे इस हिसाब से आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का क्या आंसर हो जाएगा। अब आप देखिए क्या थिन वायर होना चाहिए कि थिक वायर होना चाहिए, कि इसकी लो मेल्टिंग पॉइंट या हाई मेल्टिंग पॉइंट होना चाहिए, तो इसके हिसाब से आपका ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट उत्तर हो जाएगा कि तार पतला होता है, high resistivity and low melting point, low melting point and high resistivity, low melting point तो वैसे ही कट गया, ये वैसे ही कट गया, high resistivity and low melting point, तो यहाँ पर थिन वायर होता है और high resistivity and low melting point, ठीक है। तो यहाँ पर आपके बीस क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। आपको एक सेशन कैसा लगा, और इसी तरह से हम सारे पेपर्स को सॉल्व करते रहेंगे, नेक्स्ट सेट भी हम करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, थैंक यू।